हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? Welcome back to my YouTube channel. आज की वीडियो में हम आप लोगों के लिए लेकर आए हैं नहायत आसान और घर के मसालों से बनकर तैयार होने वाली besan aloo ki tikki की रेसिपी, जो कि बहुत ही शौक से खाई जाती है और बहुत ही मज़ेदार बनकर तैयार होती है। लेकिन आज जो मैं आपके साथ रेसिपी शेयर कर रही हूँ, इसमें मैं आप लोगों को एक स्पेशल कोटिंग बताऊँगी जिससे हमारी टिक्कियाँ बहुत ज़बरदस्त तैयार होंगी और क्रिस्पी भी बनेगी। तो रेसिपी को शुरू से लेकर एंड तक फॉलो करते रहें। रेसिपी अच्छी लगती है वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पर नहीं है चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। तो चलिए अब बगैर टाइम वेस्ट किए हम अपनी इस मज़ेदार और ज़बरदस्त आलू की टिक्की की रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले देखिए हमने यहाँ पर टिक्की के लिए जो टिक्की का बैटर है वो तैयार कर लेंगे। तो एक किलो मैंने आलू का ले लिया, जिसको हमने सिंपली बॉयल कर लिया और उसके बाद छील लिया। तो अब सबसे पहला काम आपने क्या करना है, आलू को अच्छे से मैश कर लेना और ध्यान रहे आलू में कोई बड़ा दाना बीच में नहीं होना चाहिए, बिल्कुल फाइन इस तरह से देखें जैसे आपको नज़र आ रहा होगा मैंने मैश कर लिया अच्छे से। तो इसके बाद अब हम इसमें कुछ घर के मसाले डालेंगे, सारे सिंपल घर के बेसिक मसाले जाएंगे, तो एक एक करके डालते रहेंगे। सबसे पहले इसमें डाल देंगे वन फोर टीस्पून हमने हल्दी का लिया, ये इसमें शामिल कर देते हैं। तकरीबन हाफ़ टी स्पून ही हमने Red Chili Powder का लिया, ये स्पाइस का लेवल आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। उसके अलावा वन टेबल स्पून साबुत धनिया लिया, जिसको हमने कूट लिया, कूट कर डालते हैं तो बहुत अच्छी खुशबू भी आती है और फ्लेवर भी। उसके अलावा वन फोर टी स्पून Ajwain शामिल कर देंगे। वन टेबल स्पून हमने ज़ीरा लिया और half tablespoon red chilli flakes और तकरीबन हाफ़ टी स्पून ही मैंने नमक का लिया, आप लोग अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड कर लें। और half tablespoon chaat masala लिया, चाट मसाला डालने से भी बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा और स्पाइस लेवल भी थोड़ा सा इंक्रीज़ होगा। उसके बाद थोड़ा सा हरा धनिया, एक अदद मीडियम साइज़ की प्याज ली जिसको हमने चॉप कर लिया और उसके अलावा तीन से चार अदद हरी मिर्चें जिनको गोल हमने बारीक काट लिया, ये इसमें डाल देंगे। बस ये सिंपल घर के मसाले हैं अभी। और अब हमने क्या करना है, सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। इतना मिक्स कर लें कि मसाले आलू में अच्छी तरह से मिक्स हो और इक्वल फ्लेवर आए। तो मसाला यहाँ पर हमारा तैयार हो चुका है। अब हमने ज़्यादा कुछ नहीं करना, बस इसकी टिक्कियाँ बना लें जैसे नॉर्मल घर में बनाते हैं शामी कबाब की तरह। तो जैसा कि आप लोगों को पता है मैं आप लोगों के साथ रमज़ान स्पेशल रेसिपी शेयर कर रही हूँ, तो ये भी एक उन्हीं में से है। इससे पहले मैं आप लोगों के साथ बहुत सी रेसिपी शेयर कर चुकी हूँ, जैसे कि मैंने आपके साथ चिकन मलाई कटलेट्स की रेसिपी शेयर की हुई है। और ये देखें इस तरह से आप पहले एक बोल बना लें और उसके बाद जिस तरह भी आपको आसानी से लगे आप इसकी बस टिक्की बना लें, एक ज़बरदस्त प्यारी सी शेप दे दें। और इससे पहले मैं आप लोगों के साथ बहुत सी रेसिपी शेयर कर चुकी हूँ, तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। टिक्की देखें हमारी यहाँ पर माशाल्लाह से एक तैयार हो चुकी है, इसको हम साइड पर करते हैं और बाकी सारे भी इसी तरीके से तैयार कर लेते हैं। ये जी अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर हमारी आलू की टिक्कियाँ बनकर तैयार हो चुकी हैं। तो टिक्कियों को करते हैं साइड पे और इनके लिए जो हमारी सीक्रेट और मज़ेदार सी क्रिस्पी कोटिंग है वो तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने एक अदद बाउल ले लिया, इसमें सबसे पहले डाल देंगे बेसन। फाइव टेबल स्पून हमने बेसन का लिया और बेसन को आप लोगों ने पहले छान लेना है, क्योंकि आप जो जब भी यूज़ करें बेसन या मैदा उसको छान के यूज़ किया करें। उसके अलावा थ्री टेबल स्पून हम इसमें डालेंगे कॉर्नफ्लोर। जी हाँ, जो बाज़ार में आलू besan aloo ki tikki बनाई जाती है उसकी कोटिंग में कॉर्नफ्लोर का इस्तेमाल किया जाता है, तभी वो इतनी क्रिस्पी बनती है।
साथ ही इसमें half tablespoon red chilli flakes डाल देंगे, वन फोर टी स्पून हल्दी का डाल देंगे और हाफ़ टी स्पून ही इसमें sorry one four teaspoon red chilli powder का डाल देंगे और उसके अलावा वन फोर टी स्पून ही नमक डाल देंगे। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड कर सकते हैं। तो कॉर्नफ्लोर को आपने इस कोटिंग में स्किप नहीं करना, सारा कमाल इसमें कॉर्नफ्लोर का आएगा क्योंकि उससे क्रिस्पी सी हमारी टिक्कियाँ बनकर तैयार होंगी। ऊपर से जो कोटिंग है वो अच्छी क्रिस्पी होगी। अब इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी डालते रहें और इसका ज़बरदस्त एक मिक्सचर तैयार कर लें। एक ही दम ज़्यादा पानी नहीं डाल देना, थोड़ा थोड़ा करके डालें जितनी ज़रूरत महसूस हो। तो अगर आप लोगों को मेरी टिक्की की रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल पर नहीं है चैनल को भी ज़रूर से सब्सक्राइब कर दे, क्योंकि सब्सक्राइब आप करेंगे तो मैं जो भी नई वीडियो आप लोगों के साथ शेयर करूँगी वो आप लोगों तक जल्दी से पहुँच पाएगी। नोटिफिकेशन को आपने ऑन कर लेना। तो देखिए यहाँ पर माशाल्लाह से हमारी ज़बरदस्त कोटिंग बनकर तैयार हो चुकी है, आपको नज़र आ रहा होगा। ये देखें बिल्कुल परफेक्ट है कंसिस्टेंसी, ना ही ज़्यादा पतली है और ना ही ज़्यादा गाढ़ी है। तो कोटिंग को करते हैं साइड पर। अब देखिए यहाँ पर हमने एक पैन ले लिया अपना, टिक्की हम अपनी फ्राई करेंगे। तो ये जो हमने अपनी कोटिंग तैयार की है इसमें जस्ट सिंपली आपने टिक्की को डिप करना है अच्छे से और उसके बाद कढ़ाई में डाल देना और इसी तरह से सारी डाल देंगे और बस फ्राई करेंगे। तो इससे पहले मैं आप लोगों के साथ चिकन आलू के कबाब की रेसिपी शेयर कर चुकी हूँ और उसके अलावा पोटैटो क्रोकेट्स की रेसिपी भी शेयर किया जो कि नहायत आसान है बनाने में और खाने में बहुत ही मज़ेदार है। और उसके अलावा एक स्पेशल और छोटी सी रेसिपी मैंने आप लोगों के साथ रिसेंटली शेयर किया जो कि अंडा आलू चिप्स की रेसिपी थी। तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप उसको ज़रूर से चेकआउट कर लीजिएगा। देखिए यहाँ पर टिक्की हमने सारी डाल दी है। अब हमने क्या करना है, बस इसको फ्राई कर लेते हैं और फ्लेम जो आपने वो ज़्यादा हाई नहीं रखनी, मीडियम फ्लेम रखनी है, क्योंकि अगर आप हाई फ्लेम कर देंगे तो टिक्कियाँ जो है वो जल सकती हैं, लेकिन हम इन्हें जलाएंगे नहीं, ज़बरदस्त सा कलर भी लाएंगे और क्रिस्पी सी भी बनाएंगे। तो फ्लेम को आपने मीडियम ही रखना है, ख्याल रखें। तो अगर आप लोगों को मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती है मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताया करें, क्योंकि जब आप लोग कमेंट करते हैं तो उससे हमें पता चलता है कि आप लोगों को हमारी रेसिपीज़ अच्छी लग रही है और हमें हमारी मोटिवेशन होती है, इससे हमारी हौसला अफजाई होती है, हमें फिर और अच्छा अच्छा काम करने का दिल करता है। तो इस तरह से देखें माशाल्लाह से हमारी टिक्कियाँ बनकर तैयार हो चुकी हैं। अब हम इनको निकाल लेंगे। देखें माशाल्लाह से कितना ज़बरदस्त कलर आ गया और बहुत ही क्रिस्पी बनकर तैयार हुई है। जितनी ऊपर से क्रिस्पी है उतनी अंदर से सॉफ्ट है और खाने में बहुत ही मज़ेदार है जो हमने इसका मिक्सचर तैयार किया। तो कोटिंग जब आप इस तरीके से इसकी बनाएंगे, ये देखिए बिल्कुल बाज़ार जैसी लग रही है। तो कोटिंग इस तरीके से बनाएंगे तो बिल्कुल ज़बरदस्त हमारी बाज़ार जैसी टिक्कियाँ बनकर तैयार होंगी। अब सारी इसी तरीके से बनाते हैं और फिर डिश आउट करके आपसे इसकी फाइनल लुक शेयर करते हैं। तो लीडर्स देखा माशाल्लाह सुबहान अल्लाह हमारी बहुत ही ज़बरदस्त क्रिस्पी और मज़ेदार besan aloo ki tikki बनकर तैयार हो चुकी है। देखिए आम रूटीन में सिंपल अंडे वाली तो aloo tikki खाई जाती है और भी कटलेट्स खाए जाते हैं, लेकिन ये वाली बेसन वाली aloo tikki की अपनी बात है, बहुत ज़बरदस्त। और हम इसे रायते के साथ सर्व करें, आप किसी भी सॉस के साथ कर सकते हैं। तो अगर आप लोगों को मेरी रेसिपी अच्छी लगे वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल पर नहीं है चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। तो फिर नेक्स्ट किसी मज़ेदार सी वीडियो से मुलाकात होगी, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।